कंसेप्ट की बात हम कर लेते हैं, फिर इस पर बेस्ड एक क्वेश्चन करेंगे। क्या है ये कंसेप्ट, इसको सुनिएगा। जैसे तीन पैरेलल लाइंस है, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, ये तीन पैरेलल है, इससे ज्यादा भी हो सकती है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर हम दो अनपैरेलल लाइंस लेंगे, एक मैंने यहां लिया और एक मैंने यहां लिया, ठीक है। सपोज करिए कि इसको हम नाम दे देते हैं ए, मतलब यहां से यहां तक ए, यहां से यहां तक बी, ठीक है। इसके बाद भी हम चाहें तो और ले सकते हैं, ले ही लेते हैं, चलो इसको थोड़ा सा और आगे बढ़ा देते हैं और एक और लाइन हम ले लेते हैं, ये मैंने ले लिया, ठीक है। और इसको मैंने क्या नाम दे दिया, इसको मैंने नाम दे दिया सी। इधर नाम दे देते हैं एक्स, वाई और जेड, ठीक है। शर्त क्या है, इसको A B, C D, E F और जी एच। शर्त यह है कि A B, C D, E F और जी एच ये सब एक दूसरे के क्या है, पैरेलल हैं, ठीक है। तो कंसेप्ट ये बोलता है कि ये जो सेक्शंस हैं ए बी सी, है ना, A ratio B ratio C बराबर होगा X ratio Y ratio Z के। जो अनुपात इनका होगा वही अनुपात इनका होगा। ये कंसेप्ट आपको समझना है, ठीक है। ए बी सी का रेशो जो होगा वो एक्स, वाई और जेड के बराबर होगा, है ना। ये आपको समझना है। इस पर बेस्ड क्वेश्चन काफी कम आते हैं लेकिन बन सकता है, तो हम इस पर बेस्ड एक क्वेश्चन लेते हैं नेक्स्ट, जिससे आपको फंडा और क्लियर होगा, है ना। इसको हम लिखेंगे if A B parallel C D E F G H then, then A ratio B ratio C is equal to X ratio Y ratio Z. चलिए इस पर बेस्ड ये छोटा सा सवाल है, इसको देखिए, बनाइए डायग्राम और जो मैंने बताया है उसके हिसाब से इसको करने की कोशिश करिए। फर्स्ट लाइन में आपको बोला है कि चारों एक दूसरे के पैरेलल हैं, वो कंडीशन तो मस्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। भुजा पी आर ट्वेंटी है, पी से लेकर आर तक ट्वेंटी है, तो यहां से यहां तक ये आपके पास ट्वेंटी है। Then T से लेकर वी तक, टी से लेकर वी तक ये आपको नहीं, आर से लेकर टी तक कितना है, ये आपके पास फोर्टी फोर है, और टी से लेकर वी तक जो है वो कितना है, थर्टी टू है।
है ना। और Q से लेकर W तक, मतलब यहां से लेकर यहां तक आपको जो दिया है, Q से लेकर W तक, ये आपको दिया है 84 सेंटीमीटर, ठीक है। तो आपको बताना है QS क्या होगा। QS मतलब ये वाला सेक्शन आपको बताना है। सपोज करिए इसको मैं X नाम दे दूं, इसको Y नाम दे दूं और इसको Z नाम दे दूं, तो आपको X फाइंड यहां पर करना है। अब आपको पिक्चर थोड़ी सी क्लियर हो गई होगी कि यहां पे क्या करना है। वेरी गुड, 17.5 जिन भी बच्चों का आंसर आ रहा है एकदम सही आंसर है। देखिए हमने अभी सीखा कि जो रेशो इनका होगा 20 रेशो 44 रेशो 32, ये बराबर होगा x ratio y ratio z के, ठीक है ना, ये इसके बराबर होगा। तो जो रेशो इनका आएगा वही इनका आएगा। क्या ये और शॉर्ट हो सकता है? तो आप इस सबको 4 से कैंसिल कर सकते हो, 4 से 5 टाइम्स, 4 से 11 टाइम्स, 4 से 8 टाइम्स। तो ये आपको x, y और z का रेशो पता चल गया। Now x plus y plus z is 84, है ना। 84 को 11 प्लस 13, मतलब ये टोटल कितना आ गया आपका 13, मतलब ये हो गया आपका कितना 24। इसमें आप डिवाइड करोगे और x की वैल्यू पूछी है, मतलब आपको किसकी वैल्यू बतानी है, 5 की वैल्यू यहां पे आपको बतानी है, ठीक है। तो सॉल्व कर लेते हैं, 4 से या इसको हम 6 से या 12 से ही कैंसिल कर दें, 12 टू जा, 12 सेवन जा, सेवन फाइव जा, thirty five by two, seventeen point five, ये आपके x की वैल्यू सो कॉल्ड QS जो आपसे पूछा था ये वही होगा। ये आंसर है आपका।